हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। बीए फर्स्ट ईयर में व्यष्टि अर्थशास्त्र के सेशन को कंटिन्यू करते हुए आज हम बात करेंगे सीमांत उपयोगिता हास नियम पर। दोस्तों एक छोटा सा टॉपिक है, इससे पहले जो हमने सीमांत उपयोगिता वाले टॉपिक को कवर किया था Lecture नंबर 16 में, उसी का एक बचा हुआ पार्ट है, या कहें कि एक्चुअल में आपके एग्जाम में जो है इससे एक सेपरेट क्वेश्चन बनता है सीमांत उपयोगिता हास नियम पर, इसीलिए एक छोटा सा सेशन आप लोगों के लिए यहाँ पर हम लेकर आए हैं। दोस्तों शुरुआत करते हैं अपने सेशन की, डायरेक्टली मूव करेंगे सेशन पर ही। जैसा कि आप सभी जानते हैं अभी सेकेंड यूनिट का पांचवा टॉपिक चल रहा है, ठीक है ना, तीन टॉपिक और बच जाते हैं इस यूनिट में। चलिए तो दोस्तों आज के इस टॉपिक में हमें क्या क्या पढ़ना है, क्या क्या देखना है, तो सबसे पहले हम सीमांत उपयोगिता हास नियम की व्याख्या पर बात करेंगे। उसके बाद उस व्याख्या को या कहें कि सीमांत उपयोगिता के जो हास नियम है उस नियम को हम उदाहरण के माध्यम से समझेंगे। नंबर 3 में देखेंगे हास नियम की क्या क्या मान्यताएं हैं या उसकी सीमाएं क्या हैं। 4 नंबर में हम देखेंगे सीमांत उपयोगिता हास नियम का महत्व क्या है। क्लियर है? तो पांचों बिंदुओं के माध्यम से हम अपना ये टॉपिक आज का कंप्लीट करने वाले हैं। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, डायरेक्टली मूव करेंगे सेशन पर ही और देखिए एक एक करके सभी को हम कंप्लीट करेंगे चारों पॉइंटों को। सबसे पहले हम बात करेंगे व्याख्या की। दोस्तों सीमांत उपयोगिता हास नियम है ना, तो देखिए मैं अब ये मानकर चल रहा हूं कि आप मुझे कंटिन्यू फॉलो कर रहे हैं, तो इससे पहले का जो सेशन हुआ है सीमांत उपयोगिता वाला उसको आप देख चुके हैं। अगर आप सीमांत उपयोगिता वाले सेशन को कंप्लीट देख चुके हैं तो मुझे अब यहाँ पर आप लोगों के लिए ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और आपको भी ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं होगी इसको समझने के लिए। सीमांत उपयोगिता इन the sense क्या होता है दोस्तों, प्रति इकाई के ऐड होने से उससे जो हमें प्राप्त होती है, उससे जो संतुष्टि प्राप्त होती है। जैसे मान लीजिए कि कोई वस्तु है, उस वस्तु का उपभोग करने से जो हमें संतुष्टि प्राप्त होती है वो हमारी सीमांत उपयोगिता होती है, है ना। और कुल वस्तुओं के उपयोग, सभी वस्तुओं के उपयोग से जो हमें संतुष्टि प्राप्त हुई है वो उन वस्तुओं की कुल उपयोगिता हो जाती है। क्लियर है ना? चलिए तो दोस्तों सीमांत उपयोगिता हास नियम में परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। पूरा जैसे हमारा अध्ययन आगे जैसे जैसे बढ़ता जाएगा ये पूरी तरह से आपके माइंड में शिफ्ट हो जाएगा, आपको कुछ भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है और इस सेशन में कुछ भी रटने की आवश्यकता नहीं है। ये पूरा कंप्लीटली आप इसको बहुत व्यवहारिक रूप से समझने वाले हैं। चलिए <clears throat> शुरुआत करते हैं दोस्तों सीमांत उपयोगिता हास नियम की। अब दोस्तों बात करें तो सबसे पहले ये प्रश्न उठता है कि ये जो हास नियम है ये नाम दिया किसने, क्योंकि सीमांत उपयोगिता को हमने देखा था कि जैसे जैसे कुल उपयोगिता बढ़ती जाती है वैसे वैसे सीमांत उपयोगिता कम होती जाती है, है ना। क्यों कम होती है आगे देखने वाले हैं हम, उसमें उदाहरण के माध्यम से देखेंगे उसको कि कम क्यों होती। जैसे जैसे कुल उपयोगिता, वस्तु की कुल उपयोगिता बढ़ती है वैसे वैसे सीमांत उपयोगिता कम होती जाती है। और जो ये सीमांत उपयोगिता धीरे धीरे कम होती जा रही है ना, इसीलिए यहां पर इसी को हमने नाम दिया है हास नियम, मतलब सीमांत उपयोगिता का घटता हुआ क्रम। और हमेशा सीमांत उपयोगिता हमेशा हमेशा एक क्रम अनुसार घटती जाएगी, क्रम अनुसार घटती जाएगी, ठीक है ना। इसके बहुत अच्छे बहुत सारे एग्जाम्पल हमने इससे पहले वाले सेशन में लिए भी थे कि किस प्रकार से सीमांत उपयोगिता गिरती जा रही है, और आज इस सेशन में भी हम समझेंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले इस शब्द का इस्तेमाल किसने किया था दोस्तों? तो सबसे पहले इस शब्द का इस्तेमाल एच एच गोसेन ने किया था। एच एच गोसेन ने किया था। कहाँ के थे दोस्तों? तो ये जर्मनी के अर्थशास्त्री थे, है ना। उन्होंने 1854 में सबसे पहले इसका जो है इस शब्द का इस्तेमाल किया था, और इसी कारण से इस नियम को, इस हास नियम को जो है गौसेन का प्रथम नियम के नाम से भी जाना जाता है, गौसेन का प्रथम नियम के नाम से भी ये जाना जाता है। और अगर आधुनिक समय की बात करें, वर्तमान समय की बात करें दोस्तों, तो ये प्रोफेसर मार्शल के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। क्योंकि जो गोसेन साहब ने जो हास नियम दिया था, है ना, सीमांत उपयोगिता का जो ये हास नियम दिया था, उसी में कुछ चेंजेस करके थोड़ा सा अपडेट करके जो है प्रोफेसर मार्शल साहब ने उसको प्रस्तुत कर दिया। तो इस कारण से आधुनिक समय में जिस सिद्धांत का या जिस नियम का प्रयोग किया जाता है वो प्रोफेसर मार्शल साहब के सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है। इस कारण से यहाँ पर आपको दो नाम याद रखने हैं, ठीक है ना। इसको लेकर के दो परिभाषाएं हैं जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है और वास्तविक रूप से बहुत उचित भी है, सिंपल भी है और याद रखने में आपको प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। पहली परिभाषा है प्रोफेसर मार्शल साहब की। इन्होंने कहा है, मार्शल साहब ने कहा है कि अन्य बातें समान रहने पर, अन्य बातें समान रहने पर, कौन सी अन्य बातें, अब इस बात को याद रखिएगा, यहां पर मैं आगे बताने वाला हूं कि कौन कौन सी बातें समान रहने पर, है ना। तो अन्य बातें समान रहने पर किसी व्यक्ति के पास किसी वस्तु की मात्रा में वृद्धि होने से, समझिए यहां पर कि किसी व्यक्ति के पास किसी वस्तु की मात्रा में वृद्धि होने से जो अतिरिक्त लाभ प्राप्त होता है, अतिरिक्त लाभ, है ना, कि जितनी उसके पास वस्तुएं थी उनको छोड़िए, इसके अलावा कोई और वस्तु उसे मिली और उस वस्तु से जो उसके अलावा जो लाभ प्राप्त हुआ वही लाभ यहां पर क्या कहलाता है दोस्तों, सीमांत उपयोगिता कहलाती है उस वस्तु की, है ना। तो वस्तु की मात्रा में प्रत्येक वृद्धि के साथ क्रमशः घटता जाता है क्या, सीमांत उपयोगिता, मतलब उसका वस्तु की मात्रा में प्रत्येक वृद्धि के साथ क्रमशः घटता जाता है क्या, सीमांत उपयोगिता उसकी घटती जाती है। तो प्रोफेसर साहब का स्पष्ट मानना यह है कि सभी बातें अगर समान रहे, सभी बातें अगर समान रहे तो व्यक्ति के पास किसी वस्तु की मात्रा में वृद्धि होने से जो अतिरिक्त लाभ प्राप्त होता है वह लाभ धीरे धीरे घटता जाता है, वह लाभ धीरे धीरे घटता जाता है। जैसे जैसे वस्तुएं उसको प्राप्त होती जाएगी वैसे वैसे उनका लाभ कम होता चला जाएगा, है ना। अब ये थोड़ा सा देखिए एक सामान्य सिद्धांत के विपरीत चल रहा है ये कि जैसे जैसे आपको वस्तुएं प्राप्त होती जाएगी उसका लाभ कम होता जाएगा, लेकिन लाभ का मतलब वो लाभ नहीं है, बल्कि लाभ का मतलब यहां पर उपयोगिता है, उस वस्तु की वैल्यू है, उपयोगिता।
है ना। जैसे हमने एग्जाम्पल लिया था रोटी का, ठीक है ना भाई, अगर आप एक रोटी खाते हैं तो उससे आपको कितनी संतुष्टि मिलेगी। कोई एक व्यक्ति है जो बहुत भूखा है, वो रोटी खाता है, रोटी खाने बैठता है, एक रोटी खाएगा उसको बहुत ज्यादा संतुष्टि मिलेगी। क्यों? क्योंकि उसको बहुत तेज भूख लगी हुई थी। तो उसकी जो पहली रोटी जो उसकी आवश्यकताओं को पूरा करेगी ना, वो दूसरी रोटी नहीं करेगी, दूसरी रोटी उसकी कम आवश्यकताओं को पूरा करेगी, कम भूख शांत करेगी, तीसरी रोटी और कम शांत करेगी। इस प्रकार से एक उसकी लिमिट होगी, 2, 4, 5 जितनी भी रोटी की उसकी कैपेसिटी होगी, तो वहां तक आते आते उसकी भूख शांत हो चुकी होगी। तो इस प्रकार से कहा गया है कि प्रत्येक जो सीमांत उपयोगिता होती है ये क्रम अनुसार कम होती जाती है, ठीक है। और यही बात प्रोफेसर मार्शल साहब ने समझाने का प्रयास किया है। इसके अलावा प्रोफेसर चैपमैन के अनुसार किसी वस्तु की जितनी अधिक मात्रा हमारे पास होती है उस वस्तु की मात्रा में वृद्धि के लिए हम उतने ही कम इच्छुक होते हैं, ठीक है ना। और उतना अथवा उतना ही अधिक हम उस वस्तु की अतिरिक्त वृद्धियां नहीं चाहते, ठीक है, सिंपल है, है ना। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि व्यक्ति के पास जितनी वस्तुएं होती है तो जितनी अधिक उसके पास वस्तु होगी ना, तो उस वस्तु के मोह में नहीं पड़े, मतलब उस वस्तु उसके पास है तो उसकी इच्छा है उस वस्तु को लेकर के कम हो जाएगी, है ना, कम हो जाएगी, मतलब उसमें रुचि कम कर देगा वो, ठीक है ना। तो ये चैपमैन साहब ने कहने का प्रयास किया है। तो दोनों की परिभाषाएं लगभग एक समान ही है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं है। बस आपको ये दो परिभाषा आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से मुझे इजी लगी, इसलिए मैंने आप लोगों को यहाँ देने का प्रयास किया है, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं कि सीमांत उपयोगिता हास नियम क्या है। दोस्तों कुछ भी नहीं है, एकदम सिंपल सा कंसेप्ट है। आप अच्छे से जानते हैं कि सीमांत उपयोगिता क्या है, है ना। भाई आपने कोई एक वस्तु का उपभोग किया, एक वस्तु का उपभोग किया, उससे आपको जो एनर्जी मिली, जो उसका उस वस्तु के उपभोग करने से जो आपको लाभ हुआ, वह लाभ आपकी सीमांत उपयोगिता कहलाएगा, ठीक है। अब उस वक्त के बाद दूसरी वस्तु का जब आपने उपभोग किया तो उस दूसरी वस्तु से जो एडिशनल लाभ मिला वो आपका सीमांत उपयोगिता कहलाएगा, है ना। और जब पहली और दूसरी दोनों वस्तुओं के लाभ को, सीमांत उपयोगिता को हम जोड़ देंगे तो वो कुल उपयोगिता हो जाएगा। समझ आ रहा है ना। तो पर्टिकुलर वस्तु से जो लाभ प्राप्त हो रहा है आपको, वो आपकी सीमांत उपयोगिता, उस वस्तु की सीमांत उपयोगिता, और सभी को अगर एक साथ जोड़ देंगे, सभी को जोड़ देंगे तो वो कुल उपयोगिता हो जाता है, ठीक है ना। तो अब ये सीमांत उपयोगिता कम क्यों होती जाती है, इसका रीजन क्या है? जो रीजन है ना, वही इसका सीमांत उपयोगिता हास नियम वही है, क्योंकि सीमांत उपयोगिता हमेशा कम होती जाती है, कुल उपयोगिता जैसे जैसे बढ़ती है सीमांत उपयोगिता कम होती चली जाती है, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर सीमांत उपयोगिता हास नियम शब्द का इस्तेमाल किया गया है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि सर वो सब ठीक है कि सीमांत उपयोगिता कम होती जाती है, तो क्यों होती है कम? तो मेरे प्यारे दोस्तों मैं कुछ भी नहीं समझाऊंगा, बस ये एक बार पढ़ेंगे ना, इसको पढ़ते ही पूरा व्यवहारिक है, पूरा समझ आ जाएगा। उदाहरण है, उदाहरण से कोई भी कंसेप्ट बहुत इजीली समझ आता है। समझिए मेरे साथ, पढ़िए इसको, अपने आप क्लियर, पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। पढ़िए इसको, देखिए।
उदाहरण ले रहे हैं हम, मान लीजिए एक व्यक्ति भूखा है, समझिए ध्यान थोड़ा सा, एक मिनट लगेगा बस, है ना। एक व्यक्ति भूखा है और रोटी खाकर वह अपनी भूख शांत करना चाहता है, क्लियर है। जब वह पहली रोटी खाएगा तब उसे अधिक उपयोगिता प्राप्त होगी क्योंकि वह बहुत भूखा है, किंतु जब वह दूसरी रोटी खाएगा तो उसे दूसरी रोटी से कम उपयोगिता प्राप्त होगी, कम उपयोगिता मिलेगी। किसकी अपेक्षा? पहली वाली रोटी के। क्यों? क्योंकि पहली रोटी खा लेने के बाद उसकी भूख कुछ अंशों में शांत हो चुकी होगी। बहुत भूखा था व्यक्ति, उसने पहली रोटी खाई तो उसकी उस रोटी की उपयोगिता उसके लिए बहुत ज्यादा थी, है ना। दूसरी रोटी खाने भेटेगा, दूसरी रोटी खाएगा तो पहली रोटी से उसकी जो भूख शांत हो चुकी है, है ना, कुछ भूख शांत हो चुकी है, तो दूसरी रोटी उसके लिए उतनी उपयोगी नहीं होगी, ठीक है ना। अब जब तीसरी रोटी खाएगा तो दो रोटी पहले से ऑलरेडी खा चुका है वो, तो उसकी भूख का लगभग काफी शांत हो चुकी है, तो तीसरी रोटी की उपयोगिता और कम हो जाएगी। इसी प्रकार से वो रोटियां बढ़ती चली जाएगी, उपयोगिता कम होती चली जाएगी और एक स्तर ऐसा आएगा जब उसकी सीमांत उपयोगिता जीरो हो जाएगी। और जब जैसे ही उसकी सीमांत उपयोगिता जीरो हुई तो समझ लीजिए कि वही उसके संतुष्टि का पूर्ण बिंदु है, पूर्ण संतुष्टि का बिंदु है, ठीक है ना। तो अब देखिए समझिए यहाँ पर, क्योंकि देखिए पहली रोटी खाकर, है ना, पहली रोटी खाने से उसको अधिक उपयोगिता प्राप्त होती है, जबकि दूसरी रोटी खाने से कम उपयोगिता प्राप्त होती है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि पहली रोटी खा लेने के कारण उसकी भूख कुछ अंशों में शांत हो जाती है, अतः तीसरी, चौथी व पांचवी रोटी खाने से उसे कम उपयोगिता प्राप्त होती है। क्या कारण है इसका? तो कारण यह है कि रोटी की अधिक इकाइयों का उपभोग करने पर उसकी भूख क्रमशः कम होती जाएगी। जैसे जैसे वो रोटियां खाता जाएगा उसकी भूख कम होती जाएगी। जब भूख कम होगी तो रोटी कम खाने की इच्छा होगी, है ना, उसकी उपयोगिता कम होगी। क्लियर है? तो देखिए यहां पर कि जैसे पांच रोटी खा चुका है, छठी रोटी, छह रोटी खाने से उसे भूख जो शून्य के बराबर, जो छठी रोटी खाने से उसे शून्य के बराबर उपयोगिता प्राप्त होती है, मतलब उसकी जो उपयोगिता है छह रोटी खाने पर उसकी उपयोगिता शून्य हो गई। मतलब क्या हुआ कि इस व्यक्ति की कैपेसिटी कितनी थी? छह रोटी, छह रोटी में उसकी भूख पूरी तरह शांत हो चुकी है, अर्थात कि छठी रोटी खाने के बाद उसकी भूख पूरी तरह मिट चुकी है। किंतु यदि वह लालच में आकर, लालच के कारण छह के बाद भी अगर रोटी खाता है, भूख शांत होने के बाद भी अगर जबरदस्ती रोटी खाता है, सातवीं या आठवीं रोटी खाता है, तो उसे उस रोटी के खाने से हानि होगी, है ना। और हानि होने पर क्या होगा, उसकी सीमांत उपयोगिता क्या हो जाएगी दोस्तों, ऋणात्मक हो जाएगी, माइनस में चली जाएगी।
क्या समझ आया? ठीक है ना। तो सीमांत उपयोगिता हास नियम का मतलब क्या हुआ, एकदम सिंपल सा था कि रोटी के माध्यम से मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। इससे पहले वाले सेशन में भी रोटी का ही एग्जाम्पल लिया था ताकि आपकी एग्जाम्पल चेंज ना हो और आपको इजीली समझ आए, है ना। कि जैसे एक व्यक्ति एक रोटी खाता है, अधिक भूखा था, अधिक भूख शांत होगी तो उसकी उस रोटी की उपयोगिता अधिक होगी। अगली रोटी खाएगा, कुछ भूख शांत हो चुकी थी, अगली रोटी खाएगा तो उसकी उपयोगिता उसके लिए कम होगी। ऐसे ऐसे वो तब तक रोटियां खाएगा जब तक कि उसकी भूख पूरी तरह शांत नहीं हो जाती, और जैसे ही उसकी भूख पूरी तरह शांत होगी उसकी सीमांत उपयोगिता जीरो हो चुकी होगी। क्लियर है। अब जीरो होने के बाद अगर वो जबरदस्ती फिर भी रोटी खाता है, तो क्या होगा, वो रोटी अब उसको जो है लाभ मतलब संतुष्ट करने की अपेक्षा उसे हानि पहुंचाना प्रारंभ कर देगी। ठीक है ना। और इसीलिए एक पूर्ण संतुष्टि के बिंदु के बाद की जो सीमांत उपयोगिता होती है उसे हम ऋणात्मक सीमांत उपयोगिता कहते हैं। और इन सब बातों को हम एक जो है तालिका के माध्यम से बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, तालिका के माध्यम से बहुत बेहतर समझ सकते हैं, और वो है ये आपकी तालिका। अब जरा इस पर थोड़ा सा गौर कीजिएगा, पूरा क्लियर समझ आने वाला है, एकदम इजी वे में समझ आएगा दोस्तों। देखिए, एक कॉलम है आपके लिए यहाँ पर रोटी वाला, एक कॉलम है रोटी वाला, दूसरा है सीमांत उपयोगिता वाला, ठीक है, और तीसरा है कुल उपयोगिता वाला, ठीक है। लगभग इसको हमने कल वाले सेशन में भी डिस्कस किया था, लेकिन अब चूंकि सीमांत उपयोगिता हास नियम समझना, तो हास नियम का मतलब कुछ भी अलग से नहीं है। सीमांत उपयोगिता जो घट रही है क्रमशः वही हास नियम है, और कुछ भी नहीं कि सीमांत उपयोगिता क्यों घट रही है। जो ये बताता है कि सीमांत उपयोगिता घटती क्यों है, वही सीमांत उपयोगिता हास नियम है, ठीक है ना। देखिए, व्यक्ति पहली रोटी खाता है, ज्यादा भूखा था तो उसे 50 के बराबर उपयोगिता प्राप्त होती है। कितनी होती है? 50 के बराबर उपयोगिता प्राप्त होती है, ठीक है ना। तो उसकी कुल उपयोगिता कितनी हो गई? 50 हो गई। क्लियर। दूसरी रोटी खाने बैठता है तो अब चूंकि पहली रोटी से उसकी कुछ भूख शांत हो चुकी थी, तो अब उसे पहली रोटी के बराबर उपयोगिता प्राप्त नहीं होगी, बल्कि उससे थोड़ी कम होगी। 40 मान लेते हैं, 40 के बराबर होगी। तो अब कुल उपयोगिता कितनी हो जाएगी दोस्तों? 50 पहले की थी, ठीक है, 40 और ऐड हो चुकी, तो 50 50, अब 50 में ये 40 को भी ऐड कर देंगे तो कितनी होगी दोस्तों? 90 हो गई। तो उसकी कुल उपयोगिता कितनी हो चुकी है? 90 हो चुकी है। तीसरी रोटी खाने बैठता है, तीसरी रोटी खाता है, तो अब चूंकि उसकी भूख निरंतर कम होती जा रही है, कम होती जा रही है, इसलिए अब उसको उपयोगिता और कम होगी, 30 ही होगी इस बार, ठीक है ना। लेकिन अब यहाँ पर कुल उपयोगिता क्या होगी दोस्तों? 90 पहले से थी, मतलब 90 उसकी भूख शांत हो चुकी थी, ठीक है ना, 30 और मिल चुका उसमें ऐड हो चुका है, तो 90 और 30 120 हो जाएगा, 120 हो जाएगा, तो कुल उपयोगिता कितनी? 120 हो चुकी है, ठीक है। इसके बाद में चौथी रोटी, और इसी प्रकार से चलते चलते दोस्तों अंतिम रूप से वो छठवीं रोटी खाता है, है तो छठवीं रोटी खाते खाते में उसकी भूख पूरी तरह शांत हो चुकी है, मतलब अब उसकी सीमांत उपयोगिता जीरो हो चुकी है। अब यहां पर इस बिंदु को देखिए दोस्तों, यहां पर कुल उपयोगिता के क्या हाल होंगे जरा समझिए। 150 पहले से थी, 150 कुल उपयोगिता थी, यहां पर सीमांत उपयोगिता कितनी मिली है दोस्तों, जीरो मिली है, तो 150 में जीरो को जोड़ेंगे मतलब 185। तो अब देखिए यहां पर कुल उपयोगिता अपने टॉप स्तर पर है, अपने उच्चतर स्तर पर है, ठीक है ना। कुल उपयोगिता उच्चतर स्तर पर है। अब कुल उपयोगिता उसकी पूरी हो चुकी है, उसकी भूख पूरी शांत हो चुकी है। अब अगर जबरदस्ती रोटी खाएगा तो वो ऋण में जाएगी, ऋणात्मक हो जाएगी, माइनस में चली जाएगी, ठीक है ना। तो अब देखिए अगर वो सात भी जबरदस्ती करके, अगर लालच में आकर सात भी रोटी खाता है तो उसकी सीमांत उपयोगिता माइनस में चली जाएगी, माइनस में जाएगी, ठीक है। तो कुल उपयोगिता 150 थी तो उसमें से 10 माइनस हो जाएगी, अब कितनी बचेगी, 140 ही बच रही है। फिर अगली, उसके बाद में निरंतर रूप से उसकी नेगेटिविटी बढ़ती चली जाएगी, नकारात्मक रूप से बढ़ती जाएगी, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जैसे जैसे कुल उपयोगिता बढ़ती है वैसे वैसे सीमांत उपयोगिता कम होती जाती है। क्लियर है। और एक निश्चित बिंदु पर या पूर्ण संतुष्टि के बिंदु पर आकर के सीमांत उपयोगिता शून्य हो जाती है, जीरो हो जाती है। और जब सीमांत उपयोगिता जीरो होती है उस समय कुल उपयोगिता जो है अपने उच्चतर स्तर पर होती है, अपने उच्चतर स्तर पर होती है। क्लियर है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं इसमें। I hope कि अब ये पूरा तरह क्लियर हो चुका होगा। अब ये जो तालिका मैंने टेबल आपको समझाई है, टेबल की ये पूरी व्याख्या यहाँ पर लिखी हुई है, इसको एक बार पढ़ेंगे। अगर कोई डाउट जाए टेबल को समझने में, कल से कुछ भूल, ऐसा भी लगता है कि कुछ भूल रहे हैं, तो इस व्याख्या को, पूरी व्याख्या को पढ़ लीजिएगा, आपको पूरा ये मैटर क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बात करें दोस्तों, उपयोग सीमांत उपयोगिता हास नियम की मान्यताएं क्या है या सीमाएं क्या है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइए, इसका मतलब समझिए। मान्यताएं मतलब ये कि सीमांत उपयोगिता हास नियम जो है, ये नियम कब लागू होता है, कब लागू होगा, ठीक है ना, उसकी सीमाएं क्या है, कब लागू होगा और कब लागू नहीं होगा। तो वस्तु की सभी इकाइयां, अब देखिए दोस्तों, पहला है कि वस्तु की सभी इकाइयां, देखिए यहां पर वस्तु की सभी इकाइयां गुण एवं मात्रा में समान होनी चाहिए। जैसे मान लेते हैं एग्जाम्पल, चलिए एग्जाम्पल बाद में देखेंगे। यदि वस्तु की सभी इकाइयों में गुण अथवा मात्रा की दृष्टि से परिवर्तन हो जाता है तो यह नियम लागू नहीं होगा, नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, उदाहरण समझिए। उदाहरण के लिए यदि उपभोक्ता रोटियों का उपभोग करता है तब सभी रोटियां आकार में और प्रकार में और वजन में, आकार हो या प्रकार हो या वजन हो, सब में एक समान, सभी रोटियां एक समान होनी चाहिए। यदि पहली रोटी कम वजन की होगी और दूसरी रोटी ज्यादा वजन की होगी तो फिर यह नियम लागू नहीं होगा। क्लियर है, ठीक है ना। अगला है वस्तु की इकाइयां उपयुक्त होनी चाहिए। वस्तु की इकाइयां उपयुक्त होनी चाहिए। उपयुक्त इन the sense कि सभी इकाइयां आवश्यकता की संतुष्टि के लिए उपयुक्त होनी चाहिए, है ना, आवश्यकता संतुष्ट करनी चाहिए सभी इकाइयों को। क्लियर है? तो उपयुक्त कब होगी कोई भी वस्तु या कोई भी वस्तु की कोई भी इकाई कब उपयुक्त होगी? जब वो हमारी आवश्यकता को पूरा करे। तो उदाहरण दिया गया है कि एक प्यासे व्यक्ति को प्यास बुझाने के लिए एक एक गिलास के रूप में पानी देना तो उपयुक्त इकाई है, है ना। भाई कोई व्यक्ति है प्यासा है, उसको एक गिलास भर के पानी दिया, ठीक है, उसकी प्यास नहीं बुझी, फिर दूसरा गिलास पानी दिया, फिर तीसरा गिलास पानी दिया, तो ये तो उपयुक्त है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति प्यासा आपके दरवाजे पर आया और आपने हाथ में गिलास पकड़ लिया और एक चम्मच उसमें डाल ली और चम्मच से आप उसको पानी दे रहे हैं, तो क्या ये उपयुक्त इकाई होगी? बिल्कुल नहीं होगी, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो फिर ये नियम फिर से लागू नहीं होगा। क्लियर है? चलिए, तीसरा है वस्तु के उपभोग का कार्य लगातार होना चाहिए। क्या? उपभोग का कार्य लगातार होना चाहिए, गैप देकर नहीं। ऐसा नहीं है कि एक रोटी आपने सुबह 6 बजे खा ली और दूसरी रोटी आप 12 बजे खा रहे हैं, तीसरी रोटी आप इवनिंग में खा रहे हैं, है ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसा होगा तो फिर सभी इकाइयों की जो सीमांत उपयोगिता होगी लगभग सभी की बराबर हो जाएगी, वहां पर फिर ऋणात्मक नहीं होगी, मतलब जो है हास नियम लागू नहीं होगा। तो ऐसी स्थिति में भी हास नियम लागू नहीं होगा। नंबर 4 में है उपभोक्ता की मानसिक स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। जी हाँ, एग्जैक्टली भाई, मानसिक देखिए कि व्यक्ति जैसा उपभोग करने बैठा है उसी स्थिति में ही उसे संपूर्ण उपभोग करना चाहिए, है ना। ऐसा ना हो कि किसी भूखे व्यक्ति को आपने 3 रोटी पहले खिला दी, तीसरी रोटी के बाद आप उसको भांग दे रहे हैं, भांग खिला रहे हैं, तो भांग के नशे में आकर के, भांग के नशे में आने के बाद में जब उसको आप चौथी रोटी दोगे ना, तो उसकी उपयोगिता और ज्यादा बढ़ जाएगी, उसकी उपयोगिता उसके लिए बढ़ जाएगी। तीसरी रोटी से ज्यादा उपयोगिता उसके लिए चौथी रोटी की होगी, है ना। तो इसलिए जो मानसिक स्थिति है, क्योंकि भांग जो नशा होता है दोस्तों, वो नशा क्या करता है, मानसिक स्थिति को जो है डिस्टर्ब कर देता है। तो इसलिए कहा गया है कि मानसिक दशा भी परिवर्तित नहीं होना चाहिए। अगर परिवर्तित होती है, मानसिक स्थिति अगर परिवर्तित होती है तो ये नियम लागू नहीं होगा। नेक्स्ट है स्थानापन्न वस्तुओं के मूल्यों में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। स्थानापन्न वस्तु का मतलब होता है कि उसके उस वस्तु के स्थान पर किसी और वस्तु का प्रयोग। जैसे मान लेते हैं कि आपके घर में चाय खत्म हो चुकी, चाय की पत्ती खत्म हो चुकी है, तो आप कॉफी से काम चला लेंगे। भाई आपको चाय नहीं मिल रही तो आप कॉफी से काम चला सकते हैं ना। तो चाय कॉफी जो है आपस में एक दूसरे की स्थानापन्न वस्तुएं हैं। तो जो स्थानापन्न वस्तु है उनमें भी कोई ज्यादा परिवर्तन नहीं होना चाहिए। अगर ज्यादा परिवर्तन होगा तो फिर ये नियम लागू नहीं होगा। क्लियर है? चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों इसके महत्व की। सीमांत उपयोगिता हास नियम के महत्व पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, जिससे आपका ये मैटर पूरा क्लियर हो जाए। इसको पूरा ओपन कर लेते हैं। सिंपल वे है तो यहाँ पर मैं ज़्यादा टाइम नहीं दे रहा हूँ आप लोगों को, एकदम इजी है। और जो मैंने आप लोगों की डेटा दे रखा है दोस्तों ये भी एकदम इजी वे में है, कुछ भी डिफिकल्टीज यहाँ पर नहीं है, एकदम इजी है समझने में, ठीक है ना। तो कर प्रणाली का देखिए सबसे पहला जो इसका महत्व है, सीमांत उपयोगिता हास नियम का जो महत्व क्या है, वो कर प्रणाली का आधार। देखिए शासकीय कर नीति में सीमांत उपयोगिता हास नियम को अधिक महत्व दिया जाता है। क्या कहा है यहाँ पर कि जो शासकीय नीति है, मतलब गवर्नमेंट जो टैक्स सिस्टम होता है ना, उस टैक्स सिस्टम में उपयोगिता हास नियम को बहुत महत्व दिया जाता है। क्यों दिया जाता है? क्योंकि वहां पर यह देखा जाता है कि जो समाज का अमीर तबके, अमीर वर्ग है, जो अमीर वर्ग है उसके लिए धन की सीमांत उपयोगिता बहुत कम होती है, लेकिन गरीब के लिए धन की सीमांत उपयोगिता बहुत अधिक होती है। तो इसलिए सरकार अमीर वर्ग पर अधिक करारोपण करती है, मतलब अधिक टैक्स लगाती है, वो गरीब पर कम टैक्स लगाएगी। इस तरह से उसको बैलेंस करने का प्रयास करेगी। नेक्स्ट है नवीन उत्पादन को प्रोत्साहन करना। तो ये जो उपयोगिता हास नियम है ये नए उत्पादन को भी प्रोत्साहित करता है। कैसे करता है? क्योंकि जो है एक ही वस्तु का उत्पादन, एक ही वस्तु का उपभोग कर करके व्यक्ति थक सा जाता है, उसे बोर होने लगता है, है ना। तो जैसे जैसे वो बोर होएगा, मतलब उसकी जो इच्छाएं कम होती चली जाएगी, तो इसका मतलब क्या, उसकी सीमांत उपयोगिता कम होती जा रही है। तो बहुत जल्दी ही सीमांत उपयोगिता उसकी जीरो हो जाएगी किसी वस्तु को लेकर के। तो ऐसी परिस्थिति में जो उत्पादक है, वस्तु बनाने वाला जो है, वो उपभोक्ता की रुचि में परिवर्तन हो उससे पहले वो उसे नई वस्तु बना करके प्रोवाइड कर देगा। मतलब कि ये जो उत्पत्ति का हास नियम है ये उत्पादकों को नई नई वस्तु बनाने के लिए भी प्रेरित करता है। I hope ये क्लियर हो रहा होगा दोस्तों, ठीक है ना। नेक्स्ट है उपभोक्ता की बचत को महत्व। तो ये सीमांत उपयोगिता हास नियम उपभोक्ता की बचत को भी महत्व देता है। कैसे महत्व देता है? क्योंकि सीमांत उपयोगिता हास नियम बताता है कि एक उपभोक्ता किसी वस्तु को उस बिंदु तक क्रय करता है, उस बिंदु तक क्रय करता है जहां तक उसकी सीमांत उपयोगिता उसके मूल्य के बराबर होती है, उसकी सीमांत उपयोगिता उसके मूल्य के बराबर होती है, है ना। और इस सीमांत इकाई के पहले वाली इकाई से उपभोक्ता को अधिक उपयोगिता मिलती है, क्योंकि उपभोक्ता सभी इकाइयों का बराबर मूल्य देता है। यही उपभोक्ता की बचत है। कुल मिलाकर के कहने का प्रयास यहाँ पर यह किया जा रहा है कि जो मान लेते हैं कि पांच रोटी कोई एक व्यक्ति है जो पांच रोटी में पूरी तरह उसकी भूख शांत हो जाती है, तो वो होटल से पांच रोटी लेकर आता है। तो पांचों रोटी की कीमत तो एक जैसी ही होगी, लेकिन उन रोटियों की जो उपयोगिता होगी वो अलग अलग होगी। जिस रोटी को पहले वो खाएगा उसकी उपयोगिता उसे ज्यादा मिलेगी, उसके बाद फिर कम मिलती जाएगी। तो लेकिन चूंकि सभी की उपयोगिता, सभी का जो मूल्य था, जो कीमत थी, वो तो एक ही थी, है ना, लेकिन एक कीमत होने के बावजूद भी उसे कम ज्यादा उपयोगिता मिल रही है। यही उपभोक्ता की बचत है। नेक्स्ट है मूल्य सिद्धांत में महत्व। मूल्य सिद्धांत में भी इसका काफी महत्व है। क्यों है? क्योंकि मूल्य सिद्धांत की जब बात करते हैं दोस्तों तो उपयोगिता हास नियम ही इसका आधार है, क्योंकि ये नियम ही बताता है, यही नियम बताता है कि वस्तु की पूर्ति बढ़ने पर मूल्य कम क्यों होते हैं। जैसे जैसे वस्तु की हम पूर्ति बढ़ा देते हैं बाजार में तो उस वस्तु का मूल्य कम क्यों हो जाता है? क्योंकि लोगों की रुचि, मतलब कि उपयोगिता कम होने लगती है, रुचि कम होने लगती है।
I hope clear होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट है मांग के नियम का आधार। मांग के नियम का आधार, तो सीमांत उपयोगिता हास नियम यह बताता है कि मांग वक्र बाएं से दाएं क्यों झुकता है। एक व्यक्ति जैसे जैसे किसी वस्तु का अधिक से अधिक उपभोग करता है वैसे वैसे उस वस्तु को मिलने वाली अतिरिक्त उपयोगिता कम होती जाती है। तो मांग के नियम का भी यही आधार है। कौन? सीमांत उपयोगिता हास नियम। इस प्रकार से दोस्तों हमारा ये टॉपिक छोटा सा सेशन था, कुछ ज्यादा विशेष नहीं था और यहाँ पर मुझे आप लोगों को समझाने के लिए कुछ ज्यादा विशेष मेहनत भी नहीं करनी पड़ी। इजी था, है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ भी आया होगा और यहाँ तक कि मुझे लगता है कि कोई डिफिकल्टीज थी नहीं, मुझे ज़्यादा समझाने की आवश्यकता नहीं पड़ी आप लोगों को इसमें, और इजी होगा, कंप्लीटली समझ आया होगा। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में दोस्तों। अगला जो सेशन होगा हमारा वो होगा तटस्थता वक्र पर। तटस्थता वक्र पूरे डिटेल से हम इस पर चर्चा करेंगे।